WordPress blog par logo upload kaise karte हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर आप एक blogger हैं और आपका blog wordpress प्लेटफॉर्म पर है तो आपको अपने ब्लॉग में logo upload ज़रूर करना चाहिए। ब्लॉग बनाने के बाद ब्लॉग डिज़ाइन करना बहुत ज़रूरी होता है। ब्लॉग को प्रोफेशनल लुक देने और डिज़ाइन करने में काफ़ी कुछ सेटिंग करनी पड़ती है। इन सेटिंग्स में एक सेटिंग logo upload करना भी है। हेडर लोगो इमेज ऐड करना किसी भी ब्लॉग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि विजिटर्स आपकी साइट पर आने के बाद सबसे पहले आपकी site logo को देखते हैं। इसलिए आपको wordpress पर ब्लॉग बनाने के बाद logo upload ज़रूर करना चाहिए। हेडर लोगो आपकी साइट की ब्रांड इमेज को डिफाइन करने में काफ़ी हेल्प करता है। अगर आप अपने ब्लॉग को प्रोफेशनल लुक देना चाहते हैं तो जल्दी से लोगो क्रिएट कर लीजिए और अपने wordpress blog में अपलोड कर लीजिए। आपको ऑनलाइन कई टूल्स मिल जाएंगे या फिर फ्री सॉफ्टवेयर्स मिल जाएंगे जिनसे आप अपने ब्लॉग के लिए लोगो क्रिएट कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों आप अपने ब्लॉग के लिए लोगो क्रिएट कर चुके हैं और उसे अपने ब्लॉग में अपलोड करने के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, कैसे आप अपने wordpress blog में logo upload कर सकते हैं, आइए इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। तो दोस्तों, अपने wordpress blog par logo upload करने के लिए सबसे पहले आपको wordpress में लॉगिन करना है और wordpress blog के डैशबोर्ड में आपको लेफ्ट साइड मेन्यू में अपीयरेंस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो ऑप्शंस आएंगे इनमें कस्टमाइज ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अपने wordpress blog की अपीयरेंस सेटिंग्स को कस्टमाइज करने के अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस, यहाँ पर आपको हेडर ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद जो ऑप्शंस आएंगे इनमें साइट आइडेंटिटी के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद site logo upload करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको सेलेक्ट लोगो ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही इस तरह से एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो इसमें आपको अपलोड फाइल्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट फाइल्स ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो गाइस, यहाँ से आपको पहले से क्रिएट किया हुआ अपने blog logo को सिलेक्ट करना है और ओपन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका क्रिएट किया हुआ लोगो आपकी wordpress की मीडिया लाइब्रेरी में ऐड हो जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको बॉटम राइट कॉर्नर में सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद सिलेक्टेड लोगो को क्रॉप करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आप क्रॉप इमेज ऑप्शन पर क्लिक करके इस लोगो को क्रॉप कर सकते हैं और अगर आप क्रॉप नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसकी क्रॉपिंग ऑप्शन पर क्लिक करें, जिसके बाद आपके wordpress blog पर आपका सिलेक्टेड logo upload हो जाएगा, जिसे आप अपने wordpress blog के हेडर में देख सकते हैं। और यहाँ पर site logo सेक्शन में भी लोगो ऐड हो जाएगा। फाइनली लोगो ऐड करने के बाद आपको टॉप साइड में पब्लिश ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके wordpress blog par logo परमानेंटली ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स, अपने wordpress blog पर आप logo upload कर सकते हैं, अपने ब्लॉग को एक प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।